इस वीडियो हम पढ़ रहे हैं क्लास 10 के हिस्ट्री के चैप्टर नमबर 6 को जिसका नाम है वर्क लाइफ लीजर और यह है वीडियो नमबर 4 तो आएव हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं इस टॉपिक को टॉपिक नमबर 3 को इसके पहले हमने टॉपिक नमबर 1 पढ़ा और वो भी इवेंट हमने लंडन से जोड कर देखा था तो देखिए वहाँ पर हमने देखा था कि सोसाइटी में काफी तरह के चेंजे आये थे जिनमें से एक चेंज ये भी था कि सहरों में जो पॉलिटिक्स थी वो काफी आसानी से हो सकती थी और कोई भी पॉलिटिकल जो किसी भी देश के उपर हम समझ सकते हैं तो देखिए इसके लिए कुछ एग्जामपल से आप पर दिये गए हैं लेकिन एग्जामपल से पहले कुछ चीज़े में आपको समझा दो तो देखिए जब हम लंडन की बात करें ब्रिटेन की बात करें तो आपने पीछले लोग सहरों में आकर बसने लगें काम की तलास में तो अगर आप compare करेंगे गाओं को और सहरों को politics के नजरिये से तो गाओं में आप पाएंगे कि वहाँ पर कोई भी political event करना कोई भी political काम करना उतना आसान नहीं है जितना की सहर में है क्योंकि गाओं में उतना ज़्यादा काफी कम संख्या में लोग रहते भी हैं लेकिन अगर आप एक सहर को देखें तो सहर में आपको लाखों की संख्या में करोडों की संख्या में लोग रहते हैं तो यहाँ पर अगर आप को political event करते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको support भी मिल सकता है और किसी भी तरीके का बड की जाए है उस समय में जब बहुत सर्णी थी और इतनी सर्णी थी कि आप घर के बाहर काम भी नहीं कर सकते थी इतनी सर्णी पढ़ रही थी तो उस समय में जो लंडन के पूर थे वो काफी एक तरीके से नराज थे और उनके अंदर काफी हम कह सकते हैं गुस्सा था और इस ये लोग दंगा कर रहे थे और पूरा इवेंट ये कर रहे थे तो इस चीज को देखते हुए सहर में जितने भी सौप कीपर्स थे उन्होंने अपने दुकानों को बंद कर दिया और वो घर चले गया और दस हजार की भीड को देखते हुए पुलिस को भी बलाना पड़ा अपरी का महौल हो चुका था और ये लोग एक तरीके से मार्च कर रहे थे डेफट फोर्ट से लंडन तक यानि कि इनका जो हम दंगा कह सकते हैं या फिर मार्च कह सकते हैं ये डेफट फोर्ट से लंडन तक हो रहा था और इस मार्च को जो है और इस मार्च में आने वाले या फिर हम riot कह सकते हैं इसको काफी brutally काफी एक तरीके से कड़ाई से इसको surprise किया गया पुलिस द्वारा और इस event को यानि जो 1887 में जो event हुआ उस event को कहा जाता है bloody Sunday of November 1887 यानि Sunday को November में ये event हुआ था और काफी brutally लोगों को surprise किया गया था तो देखिए इस event को हमने देखा कि बहुत ही असानी से जो गरीब लोग थे वो एक इकठा हो गए एक साथ आ गए और उन्होंने सरकार के खिलाफ या फिर पूरे system के खिलाफ वित्रोह कर दिया लेकिन अगर आप इसी चीज़ को गाउं में देखे तो गाउं में ये करना उतन नहीं मिलेगा और आपको उतना support भी नहीं मिलेगा और आपका जो opponent होगा यानि सरकार हम कह सकते हैं वो काफी powerful होगी इसके बाद इस पूरे event के बाद यानि 1887 के बाद दो साल बाद फिर से एक event हुआ जिसमें जो लंडन के जो dock workers थे वो strike पर चले गए और उन्होंने पूरे सहर में मार्च निकाला एक writer के नुसार उस समय के writer के नुसार हजारों की संख्या में जो strikers थे उन्होंने सहर के रास्तों से मार्च निकाला और इस पूरे event में कहीं भी किसी भी तरीके की ना चोरी होई ना किसी window को broke किया गया ना किसी तरीके का पथर चला कुछ भी नहीं ह चला और इसका main मकसद ये था कि doc workers union जो है उसको recognition मिले यानि सरकार द्वारा recognition मिले पहचान मिले तो देखिए यहां पर simply मैं आपको ये समझाने के कोशिस कर रहा हूँ या फिर ये जो किताब है ये आपको ये समझाने के कोशिस कर रही है कि देखिए अगर आप बहुत बड large population है वो एक तरीके का threat भी है और एक तरीके का opportunity भी है क्योंकि उनसे आप एक जगह पर आपको बहुत बड़ी population मिल जाती है वर्कपोस मिल जाता है लेकिन आपके पास हमेशा ये खत्रा हो सकता है कि आप एक क्या कहते है विद्रोह हो जाए या फिर इसी तरीके का right हो जाए तो जो state authorities जो है उन्होंने इस पूरे event के बाद यानि Britain के मैं बात कर रहा हूँ state authorities वहां के जो थी उन्होंने बहुत सारे काम किये बहुत चीजे की ताकि जो possibility है विद्रोह का इरिवेलियन का उसको एक तरीके से कम किया जा सके या फिर खत्म किया जा सके और जैसा की example Paris जंख्या में लोग उन्होंने तस्वीर खिचाई है यहाँ पर देखिए एक चीज है यह आखिर है क्या horsemanization तो यह simple Paris जो था Paris सहर उसका सुंद्री करन का process है और horsemanization इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि जो इस पूरे event को बनाने वाले थे यानि जो architect है जिन्होंने इस सहर को design किया था Paris को सुंद्री करन के process के दोरान उनका नाम था यहाँ पर Baron horseman इसलिए इस प् पढ़ लेते हैं तो आप असानी से कुस question को answer करने पाएंगे 1852 में जो लूई नेपोलियन 3 था जो की नेपोलियन बेनो बोनापार्ट का भतीजा था उसने खुद को इंप्रव घोसित कर दिया और इंप्रव बनने के तुरंद बाद ही उसने पारिस का rebuilding की शुरुआत की य बेरियन होस्में और इन ही का नाम पर इस पूर प्रोसेस को होस्मनाइजेशन कहा जाता है होस्मनाइजेशन और और वो सीन के रहने वाले थे सायद और वो सीन के परफेक्ट थे और उनका नाम वो काफी प्रचलित था और काफी famous था जब भी बात आती थी forcible reconstruction की यानि कि ज इसको reconstruct करना चाहिए फिर से बनाना चाहिए उसका रीजन ये था कि Paris को बनाने में बहुत सारे लोगों को बहुत सारे गरीब लोगों को उनके घरों से हटा दिया गया था और बाहर दूसरे जगों पर ले जाकर बसाया गया था तो इसलिए कहा जाता है forcible reconstruction और ऐसा नहीं कि इवेंट सिर्क परिस के साथ हुआ था और भी दूसरे जगों के साथ हुआ था और जो पूर लोग थे गरीब लोग थे उन्हें परिस के सेंटर से हटाया गया था ताकि जो एक तरीके से political rebellion ना हो इस पूरे प्रोसेस के दोरान और जो सहर उसकी सुंदरता को भी बढ़ाया और इस वज़ये से और करीब ये जो प्रोसेस था 1852 के बाद करीब 17 सालों तक चला 17 सालों तक हॉसमन जो घो ते वो पैरिस में रहे और उन्हें काम किया सहर को सुंदे करन करने के लिए साप सुद्रा करने के लिए और काफी चीज़े लखा ले थे और इसके अलावा full grown trees यानि कि जो बड़े-बड़े पेड़ होते उनको plant किया गया और 1870 आते आते तक जो Paris के 20% state थे उनको horseman के creation के मार्कदर्सन में बना दिया गया थे यानि उनकी मर्जी कनुसर बना दिया गया था और इसके साथ ही policeman को employee किया गया, police को बैठा बनाए गया और tap waters बनाए गया तो देखिए यही पूरा process है horsemanization यानि जो Paris का reconstruction है उसी को horsemanization खा जाता है तो देखिए इसका एक positive side था और एक negative side भी था तो positive side हम यहाँ पर देख लेते हैं, positive side यह था कि इस पूरे event के दौरान इस पूरे process के दौरान बहुत बड़ी संख्या में लोगों को jobs मिले थे और अगर Paris की बात करें तो Paris में उस समय में करीब 20% लोग जो थे वो इसी field में काम कर रहे थे यानि के construction के field में काम कर रहे थे लेकिन इसके बावजूद इस पूरे process को दारान करीब 3.5 लाख लोगों को Paris के center से हटा कर किसी दूसरे जगह पर जाकर पसाया गया था ताकि सहर की सुंदरता को ज्यादा बेहतर किया जा सके ज्यादा अच्छा बनाया जा सके लेकिन इसका एक देखिए negative side है या फिर negative thought है इस चीज के बारे में वह यह है कि वहां के जो अमीर लोग थे गरीब लोग तो इस पूरे process को खराब मानी रहे थे और उन्हें काफी अच्छा नहीं लग रहा था इस पूरे process में लेकिन इसके साथ ही जो अमीर लोग थे उनका भी मानना था कि इस पूरे सहर को एक कडाई से या फिर बुरे तरीके से ट्रांसपोर्म विया जा रहा है जैसा इस सहर को नहीं होना चाहिए और इस चीज में एक ज पत्म कर दिया गया और या फिर हम कहसे कते हैं सड़कों को मार दिया गया या फिर सड़कों के उपर life को मार दिया गया और एक upper class culture को develop किया गया इस बात से वो काफी ज़्या नराज था ऐसा उनका कहना था और दूसरे मानते थे कि जो horseman थे उन्होंने एक सड़कों की हत्या कर दिया है और उसके जगह पर एक ऐसा सहर बनाया है जिसमें रोड जो है वो काफी empty है सहर जो है वो काफी boring है और पूरा सहर जो है वो एक जैसा दिखता है यानि हर रोड किसी भी रोड में जाए तो वो आपको वैसा ही दिखेगा जैसा दूसरा रोड दिखता है और एक प्ले किया गया था मेजो नुवे ये 1866 में लिखा गया था और इस प्ले में एक old swap keeper जो है वो कहता है कि अगर जगाल आपको थोड़ा क्या गयते हैं घुमने फिरने भी जाना है चलने फिरने भी जाना है तो आपको मिलो तक चलना होग और आप किसी भी जगा जाया तो आपको हमेशा चलना होगा काफी परिशानी नहीं मतलब काफी देखने में अब उतना उदास लगता है पहले जतना उतना जीवनत नहीं रहा हमारा जो सहर वो और पूरा सहर जो है वो एक जैसा दिखता है तो देखिए ये जो चीज है ये जो चीज जो थी ये लोगों के प्राइड का विशे बन गई यानि हमारा जो सहर है वो इतना सुन्दर है इतना साफ है इतना अच्छा है इस तरीके के लोगों के थौट्स आ गए और उसका रीजन ये था कि जो पूरा यूरोप था फ्रांस को छोड़ दे तो क्योंकि फ् या फिर जितने भी सहर थे वो एक तरीके से हेट करने लगे थे पैरिस को या फिर पैरिस से एक तरीके से जलन उनके अंदर आ गया था उसका रीजन ये था कि पैरिस जो था वो काफी खुबसूरत हो चुका था और दूसरे सहर जो थे वो उतने खुबसूरत नहीं थे और जो कि एक तरीके से काफ़े influential थे 20th century के दौरान और ऐसा नहीं है कि इन चीजों को सिर्फ Paris में या फिर Europe में अपनाए गया थे इसके लावा Europe के दूसरे जगों पर भी अपनाए गया था तो यह हमने देख लिया हॉस्टमनाईजिस इसके बाद देखे टॉपिक नंबर 4 को हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे टॉपिक का नाम है The City in Colonial India तो मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई